हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीप्ति आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel सपनों के रहस्य में। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आपके ऊपर भगवान की कृपा सदैव बनी रहे, आपका दिन मंगलमय हो। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि अगर सपने में आपको नारियल दिखाई देता है तो इस सपने का क्या अर्थ होता है और इस सपने से आपको क्या फल प्राप्त होता है। दोस्तों नारियल को हिंदू धर्म में एक पूजनीय फल माना जाता है। इसको श्री फल भी कहा जाता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में नारियल देखना एक शुभ सपना माना जाता है। यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आपके जीवन में नई शुरुआत होने वाली है। यह सपना आपकी लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य का प्रतीक होता है। अगर कोई बीमार व्यक्ति अपने सपने में नारियल देखता है तो वह उस रोग से मुक्त हो जाता है। दोस्तों अगर आप नारियल को सपने में खाते हुए देखते हैं तो यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले दिनों में आपकी बहुत तरक्की होने वाली है और आपको बिजनेस में या आप नौकरी करते हैं तो आपको नौकरी में प्रमोशन मिलने वाला है। दोस्तों अगर आप अपने सपने में नारियल फोड़ते हुए देखते हैं तो इस सपने का अर्थ है कि आपको निकट भविष्य में कोई उपहार मिलने वाला है। दोस्तों अगर आप अपने सपने में नारियल के पेड़ पर चढ़कर नारियल तोड़ते हुए देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आने वाले समय में आपको पूरे परिवार की जिम्मेदारी उठानी पड़ सकती है। दोस्तों वहीं अगर आप अपने सपने में सूखा हुआ नारियल देखते हैं तो यह सपना शुभ नहीं है। यह सपने का प्रभाव कम करने के लिए आपको अपने इष्ट भगवान की पूजा करनी चाहिए। दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको हमारी जानकारी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल सपनों के रहस्य को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद दोस्तों। हरे कृष्णा।